हाय एवरीवन, आज हम देखने जा रहे हैं B E G L A one three five जो कि है आपका इंग्लिश इन डेली लाइफ। इसमें क्या क्वेश्चंस हैं ऐसे जो कि क्वेश्चन जो पेपर है वहाँ पे आ, आपके रिपीट हुए हैं और कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपके क्वेश्चन पेपर में से आए हैं, ठीक है, वो हम देखने की कोशिश करेंगे। तो इससे पहले मैंने आपको अपनी, अगर मेरे चैनल को अच्छे से देखा होगा वहाँ पे आपको इससे पहले भी ये वीडियो इस जो ये सब्जेक्ट है इस पर मिल गई होगी, बट वहाँ पे मैंने सिर्फ एक पेपर आपको दिखाया था क्योंकि तब जो दिसंबर 2021 वाला पेपर था वो नहीं आया था, ठीक है, तब वो एग्ज़ाम नहीं हुआ था, दिसंबर 2020 वाला ही मैंने आपको पेपर दिखाया था। तो इसीलिए मैं वापस से ये स्ट्रैट जो स्ट्रैटेजी है इसका पेपर बना रही हूँ और ये जो स्ट्रैटेजी है I hope ये आपको हेल्प करेगी और आप एग्ज़ाम में अच्छे से आपका अपना जो पेपर है वो दे के आओगे। तो सबसे पहले हम अगर इंग्लिश की बात करेंगे, ये जो पेपर है आपका हंड्रेड मार्क्स का होगा और थ्री आवर्स मिलेंगे आपको ये करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सारे क्वेश्चंस करने हैं और हर एक सवाल के बर, आपको बराबर मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो क्वेश्चन पेपर है याद रखना, इसमें पैसेज आएगी जो कि बहुत लंबी सी पैसेज होगी, ठीक है। तो ये आपको पहले ही माइंड बना के रखना है, आपको पहले ही को, कोशिश करनी है कि आपको देखना है कि क्या आपको पैसेज आती है या नहीं आती है। अगर आपको पैसेज सॉल्व करनी नहीं आती है then आपको कोशिश करनी चाहिए और आपको अपनी जो पैसेज जो राइटिंग होती है वो इम्प्रूव करने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे कोई छोटी सी पैसेज नहीं आएगी, बहुत बड़ी आएगी और वो भी अनसीन आएगी, बुक में से नहीं आएगी, बुक के बाहर आएगी, ठीक है। कहीं से भी वो पोल्यूशन पे पूछ सकते हैं, वाटर जो है उसके रिलेटेड पूछ सकते हैं, क्लाइमेट चेंज के ऊपर पूछ सकते हैं, इंटरनेट के ऊपर भी डाल सकते हैं, वो कोई भी टॉपिक उठा सकते हैं, ठीक है। जो कोई भी टॉपिक हो सकता है, जो मेन जो इश्यूज़ हैं सोसाइटी में उसके रिलेटेड, या कहीं से फिलोसॉफिकल ऐसे उठा लेंगे तो वहाँ से ये डाल देंगे आपको पैसेज और आपको सॉल्व करनी है, ठीक है। तो ये पैसेज सॉल्व करने से पहले आपको क्या करना है, एज अ मैं आपको एक अच्छी सी टेक्निक बताऊँगी। पहले आपको पैसेज नहीं पढ़नी है, आपको सीधे क्वेश्चंस पे आना है, ठीक है। यहाँ क्वेश्चंस पे आओगे, सबसे पहले देखोगे ये क्वेश्चंस में क्या बोल रहा है। जैसे यहाँ पे था why did the woman who spoke to Robin have tears in her eyes. यहाँ पे पूछ रहा है कि जो वो औरत थी जो रॉबिन से बात कर रही थी, उसके ये रॉबिन शर्मा जो है ना, उन्हीं की I think उन्हीं की बुक में से ये पूछा गया है, ये जो है यहाँ पे, तो ये उन्हीं वहीं से उन्हीं की बुक में से I think लिया गया है ये, या उन्हीं के रिलेटेड है ये। तो उनकी आइज़ में क्यों आंसू थे, उनकी आंखों में क्यों आंसू आ रहे थे जब वो उनसे बात कर रही थी, तो ये आपको पूछा गया। इसी तरीके से आपको सारे सवाल पूछने हैं, ठीक है। तो सारे सवाल देखने हैं और उसके बाद दूसरा जो है पार्ट बी, यहाँ पे आप देखोगे ये words unpopular, frowned, rude, best, strength, ये जो आपके यहाँ पे इन्होंने बताया किस पैराग्राफ में से इन्होंने ये सवाल पूछा है आपको, पैरा टू, पैरा थ्री, तो ये सारे आपको ये वर्ड्स यहाँ पे अंडरलाइन करने हैं, ठीक है।
ये आपको करना है। उसके बाद यहाँ पे जब ये एक बार आपको आ जाएगा माइंड में, फिर आपको आना है पैसेज स्टार्ट करनी है पढ़नी, ठीक है। अब आप पैसेज को पढ़ोगे, जैसे ही आपको माइंड में रहेंगे ना दो तीन सवाल आपको, जैसे पहला ही सवाल है यहाँ पे जो औरत रो रही थी, ठीक है, तो क्यों रो रही थी, क्योंकि उसके जो फादर है वो कुछ टाइम पहले गुजर गए हैं, तो उसको लेके उनके जब बात कर रही होती है तो उसके उसको लेके वो रोती है, है ना। तो इस तरीके से आपको ये करना है सॉल्व। और ये यहाँ पे देखो, यहाँ पे बोला है ये जो वर्ड, जो यहाँ पे वर्ड्स दिए गए हैं इनको आपको opposite, pick out words from the passage which are the opposite of the following words. ये जैसे आपको अनपॉपुलर है, ठीक है, इसका अपोजिट आपको ढूंढना है, ठीक है, इसका अपोजिट क्या हो सकता है, जैसे अनपॉपुलर का अपोजिट क्या होगा, ठीक है, तो ये आपको पता होनी चाहिए कुछ वर्ड्स। ये अगर आपकी इंग्लिश थोड़ी बहुत अच्छी है तो आप ये आराम से कर लोगे। उसके बाद आपको यहाँ पे सी में पूछा गया है कुछ वर्ड्स दिए जाएंगे, ये भी आपके पैसेज में से ही है, बट आपको इनको अपने वर्ड्स ये सेंटेंसेस बनाने अपने हिसाब से। जो यहाँ पे ये वर्ड्स जो है ना ये यहाँ पे भी इस्तेमाल किए गए हैं पैसेज में भी, बट आपको इनको अपने ऑनर्ड जैसे है, सेलिब्रिटी जैसे है, शोड अप है, कंडम है, टफ है, अगर आपको इनका मीनिंग पता होगा तो फिर आपको ये सेंटेंसेस में इस्तेमाल करने हैं। कोई बड़े डिफ़िकल्ट से सेंटेंसेस नहीं बनाने, छोटे छोटे सेंटेंसेस जो होते हैं वो बनाने हैं आपको, ठीक है, जिससे आपको एक मार्क्स तो मिल ही जाए ऐसा, यानी पाँच मार्क्स आपको मिल जाएं और जो एग्जामिनर को भी समझ आ जाए easily जो आप कर रहे हो। उसके बाद है यहाँ पे आपको पूछा गया था describe in about two fifty words social sites that you regularly use, what are the advantages and disadvantages of social networking sites. तो उसके बाद आपको यहाँ पे पूछा गया है कि आप ऐसे कौन से, आपका एक ब्लॉग है, ठीक है, वहाँ पे एक चैप्टर है जो सोशल मीडिया को लेके, जैसे इंस्टाग्राम हो गया, बाकी टेलीग्राम वगैरह हो गया, व्हाट्सएप हो गया, उसके बारे में वहाँ पे डिस्कस किया गया। मैंने आपको ये पढ़ाया है, तो उसमें उसी के रिलेटेड यहाँ पे है कि आपको सीधे पूछा है इन्होंने कि ऐसी कौन सी साइट्स हैं जो आप रेगुलरली इस्तेमाल करते हो और उनके क्या फ़ायदे हैं आपके हिसाब से और क्या नुकसान आपको फेस करने पड़ते हैं। उसके बाद या आप अगर आपको ये नहीं करना चाहते थे इस, फिर आपको एक और ऑप्शन था कि आपको कोई जो आपके ग्रैंड पेरेंट्स, दादा दादी या जो पेरेंट्स आपके बचपन में कुछ कहानी आपको आपके जो आपके फोल्क टेल्स जो होती हैं ना हमारे कल्चर के रिलेटेड जो कहानियाँ होती हैं, वैसी कोई कहानी सुनाई होगी, वो आप अपने वर्ड्स में लिखोगे। उसके बाद यहाँ पे आपको बोला गया था कि आपको इमेजिन करना है आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट हो अपने कॉलेज के, और आप वहाँ पे जो स्टूडेंट्स के जो प्रेसिडेंट होते हैं, post of president in the students union election जो है वहाँ पे, उसके लिए आपको पोस्ट के लिए आप ये कर रहे हो ना, उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हो, तो आपको अपनी तीन सौ वर्ड्स में एक स्पीच तैयार करनी है जिसमें आपको बताना है कि आपके पास क्या क्या ऐसी क्वालिटीज़ हैं, लीडरशिप क्वालिटीज़ जो आपके अच्छे आपके पास अच्छी हैं और जो उनको फ़ायदा देंगी, किस तरीके से आप उनको हेल्प करोगे आगे अगर आप प्रेसिडेंट आपको वो चुनते हैं, कैसे आप उनके काम आओगे, आप कैसे बच्चों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हो, बाकियों से क्यों आप अच्छे हो, बाकी कैंडिडेट्स जो हैं उनसे क्यों ज़्यादा अच्छे हो आप। तो ये सारी आपको थ्री हंड्रेड वर्ड्स में यहाँ पे आपको स्पीच लिखनी सीखनी सीखनी है और वो आपको करके जानी है। और यहाँ पे क्वेश्चन ये आएगा, ठीक है, ये बहुत चांसेस है आने के, तो ये करना अच्छे से।
फिर यहाँ पे आपको तो आप एक मूवी देखना देखना चाहते हो तो आपको, आप चाहते हो कि आपका फ्रेंड आपके साथ आए, ठीक है? तो आप अपने फ्रेंड को आपको कॉल करना है और आपको उसके साथ उस पर बात करनी है और उसको बोलना है कि डायलॉग हो गया, दोनों के बीच में बात होगी, ठीक है? आप उसको बताओगे कि आप ऐसी मूवी का प्लान बना रहे हो, उसको सारा बताओगे मूवी के रिलेटेड जो भी है मूवी वगैरह, और, और आपको उसको टाइम वगैरह बताने है, बताना है और कब आप वो मूवी देखने जाओगे तो उसके बारे में आपको डिस्कस करना है टेन टू फिफ्टीन यानी टू पेजेस पे आपको इस पर डिस्कस करना है। एक डायलॉग पहले आप बात करोगे फिर आपका फ्रेंड करेगा इस तरीके से। फिर यहाँ पे आपको कुछ यहाँ पे टेन वर्ड्स दिए हैं, इनमें से आपको ढूँढने हैं कौन से ऐसे वर्ड्स हैं जिनमें कोई एक जो लेटर है वो साइलेंट है। जैसे वॉक, वॉक में क्या है साइलेंट, डब्ल्यू ए एल के को हम वॉल्क मत पढ़ते हैं, इसको क्या पढ़ते हैं walk, W A K walk, L यहाँ पे साइलेंट रहता है, ठीक है। वैसे ये हेज, इसमें क्या है, हेड्ज मत पढ़ते हैं, इसको हेज पढ़ते हैं, H E ji E, D यहाँ पे साइलेंट है, है ना। लेफ्ट में तो लेफ्ट पूरा ही पढ़ते हैं, बिगन में भी पूरा ही पढ़ते हैं, राइट में क्या साइलेंट रहता है, डब्ल्यू, है ना। अगली में पूरा पढ़ते हैं, साइन, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे जैसे इसमें कुछ भी ये नहीं है। फिर है साइकिक, यहाँ पे पी साइलेंट है, स्लिम, फिर है इलीगल, है ना। तो इस तरीके से आपको कोई पांच वर्ड्स देखने हैं जहाँ पे जो कुछ, जहाँ पे कोई वर्ड्स, कुछ लेटर्स जो हैं वो साइलेंट रह रहे हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे है आपके जो आप आ, के कॉलेज में आपको एक आर्टिकल लिखने के लिए बोला गया है, तो आपको you have been asked by your college to write an article, तो आपको एक जो टीवी न्यूज़ रीडर होता है ना, जो टीवी पे न्यूज़ को रीड करता है, तो उसकी लाइफ के बारे में आपको एक आर्टिकल लिखना है। तो आपको ऐसे कौन से सवाल, जब आप उनका पहले इंटरव्यू लेना पड़ेगा ना उसके लिए, तो आपको ऐसे कौन से पांच सवाल है जो उनसे आप पूछोगे और जो फिर आपको हेल्प करेंगे आपका आर्टिकल लिखने में। ये भी आपके बुक में से ही आए हैं। इस बुक में सारे आपके पैसेज को पैसेज को छोड़ के सब कुछ बुक के अंदर से ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बाहर पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पैसेज आनी चाहिए आपको सॉल्व करना, बाकी सब कुछ बुक में से ही आएगा। फिर यहाँ पे आपको प्रीपोजिशंस दिए गए हैं वहीं से पांच, तो इनमें से आपको सेंटेंसेस में ये डाल दें हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको वर्ब्स देखने हैं कि इनमें से कौन सा, इसको बाग को क्या आएगा यहाँ पे। तो इस तरीके से आपको वर्ब्स को, वर्ब्स की जो सही फॉर्म होती है, ये भी मैं आप, मैंने आपको अच्छे से सॉल्व कराया। अगर आपने वो वीडियोस देखे होंगे तो आप ये कर पाओगे ग्रामर वगैरह, वरना अभी के लिए आपको बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। वो सारे वीडियोस बहुत ज़्यादा हैं तो आप वो सारे अभी नहीं पढ़, सारे नहीं देख पाओगे, और वो लंबे वीडियोस भी हैं तो टाइम बहुत आपका वेस्ट हो जाएगा। तो आप, आप खुद ही इसको प्रैक्टिस करने की कोशिश करो। उसके बाद यहाँ पे अगर पे कोई है अगर हेल्प करने के लिए तो आप उनकी हेल्प भी लेके ये कर सकते हो सॉल्व।
उसके बाद यहाँ पे आपको इन सेंटेंसेस को पैसिव वॉइस में तब्दील करना था, चेंज करना था। फिर आपको ये जो है यहाँ पे जो सेंटेंसेस इनको आपको यहाँ पे ये जो डब्बे में देखिए है वर्ड्स, इनकी हेल्प से इनको दोबारा लिखना था। तो ये था आपका। अभी मैं ट्वेंटी ट्वेंटी वाला दिखाऊंगी आपको। ये है आपका ट्वेंटी ट्वेंटी वाला, ठीक है। यहाँ पे भी देखो आपको पैसेज पूछी गई थी, बहुत लंबी सी पैसेज है, तो ये आप देख लो, इसको पॉज करो वीडियो को और आप देख सकते हो। फिर इसके बाद मैं अपने इंस्टाग्राम पे भी ये डाल दूँगी, तो आप वहाँ पे जाके भी इसके ये देख सकते हो, जो पेपर का वहाँ से भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। तो ये आप देख लो, अगर आपको वीडियो लंबी लगेगी तो आप वहाँ से भी वो ले सकते हो फिर, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको क्वेश्चंस पूछे गए थे और यहाँ पे आपको सेम यही, यहाँ पे भी आपको वर्ड्स दिए हैं, इनके अपोजिट, अपोजिट हो गया जो उनका जैसे यहाँ पे एक्सेप्ट है, ठीक है। एक्सेप्ट होता है कोई चीज़ मान लेना, उसका उसको नहीं मानने को क्या बोलेंगे, रिजेक्ट, है ना। तो इस तरीके से उसका उल्टा जो। फिर यहाँ पे आपको कुछ वर्ड्स दिए हैं, इनको आपको सेंटेंसेस में इस्तेमाल करना था। फिर यहाँ पे आपका एक ब्लॉक है सोशल इनजस्टिस के ऊपर, उसके रिलेटेड पूछा गया था यहाँ पे आपको सवाल। उसके बाद यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन अगर इम्पोर्टेंट है क्यों है, क्यों नहीं है, आपको अपने हिसाब से इस पर लिखना था। अगर आपको लगता है क्यों है, अगर आपको लगता है नहीं है क्यों नहीं है, तो ये करना था। फिर यहाँ पे आपको, आप पहली बार किसी ठंडी कंट्री में जा रहे हो तो आप वहाँ पे आपको क्या क्या ऐसी चीज़ें जो साथ लेनी है, तो आप अपने जो आपका वहाँ पे रहने वाला फ्रेंड है उसको पूछोगे, उसके साथ डायलॉग पे बात, डायलॉग करोगे, ठीक है, बात करोगे और पूछोगे कि क्या क्या मुझे लेना है साथ, वहाँ का कैसा माहौल है, क्या है, सब कुछ उस तरीके से आपको बात करना है, डायलॉग बनाना है। फिर यहाँ पे आपको देखने हैं ऐसे पांच वर्ड जो कि यहाँ पे जो साइलेंट है, जैसे नी, इसमें एन ई है, के साइलेंट है। थम, थम इसको पढ़ते हैं, थंब नहीं पढ़ते, थम। जैसे एडजेक्टिव है, नो है, वॉक है, तो ये यहाँ पे भी ये वापस रिपीट हो सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारे आपकी ये, तो प्रैक्टिस करके जाना। तो यहाँ पे आपको एक लोकल फ्रूट वेंडर जो है उससे उसकी उसे इंटरव्यू करना है और उससे कोई पाँच सवाल जो आप उससे पूछोगे वो लिखने हैं। फिर यहाँ पे आपको आपकी लाइफ के कुछ शॉर्ट टर्म जो गोल्स हैं और लॉन्ग टर्म गोल्स क्या हैं उसके ऊपर आपको और किन वैल्यूज़ पे आप बिलीव करते हो अपनी लाइफ में, उस पर आपको 150 से 200 वर्ड्स पे लिखना है। आ, अपने बारे में एक प्रोफाइल बनानी है। उसके बाद यहाँ पे आपको लिंकर्स या प्रपोजिशन जो होते हैं, लिंकर्स, यहाँ पे लिंकर्स होते हैं जो आपके कोई दो सेंटेंसेस को जोड़ते हैं, ठीक है, या किसी एक सेंटेंस को पूरा करते हैं, तो ये आप देख सकते हो। तो वहीं से देख के आपको इनको डालना ही था यहाँ पे सिर्फ। तो इन सेंटेंसेस को आपको सही इनकी पैसिव फॉर्म में, ये एक्टिव फॉर्म में इनको पैसिव में आपको लिखना था। ये भी वापस रिपीट होगा, सारा रिपीट होगा, क्वेश्चन पेपर सेम यही होगा, सिर्फ हो सकता है कुछ सेंटेंसेस अलग हों लेकिन बाकी सारा यही रहेगा आपका।
फिर यहाँ पे आपको हर एक इन सेंटेंस सेंटेंसेस में कोई ना कोई मिस्टेक है, आपको उसको ढूंढ के सही करना है। और यहाँ पे आपको जो वर्ब है उसकी सही फॉर्म डालनी है, ठीक है। तो हो गया आपका क्वेश्चन पेपर। देखो ये है असाइनमेंट, क्योंकि IGNOU में ज़्यादा जो आपके हैं question paper, previous year question paper और जो असाइनमेंट होता है यहाँ से ही क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको ये भी दिखा रही हूँ। देखो यहाँ पे जैसे पैसेज दी गई थी और यहाँ पे फिर यहाँ पे पूछे गए थे सवाल, जैसे firm decisions, put together, overwhelming वगैरह, तो इनको आपको आ, बताना था इसका मीनिंग क्या है इन वर्ड्स का। तो ये है। उसके बाद आपको यहाँ पे past tense, past continuous, present perfect continuous, इसके ये दिए गए हैं ये, तो आपको ये इसकी प्रैक्टिस करना है एक बार, ठीक है। तो जैसे हैपन है, हैपेंड आएगा, अगर पास्ट में हुआ होगा तो वो हैपेंड होगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये यहाँ पे दिए गए हैं, इनकी प्रैक्टिस करना है, ये रिपीट हो सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ये, और यहाँ पे आपको बायोग्राफिक, यहाँ पे सबसे पहले आपको आ, ये लिखना था ना, more and more young people leading stressful life are unable to cope with their situations. तो आजकल ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो स्ट्रेसफुल लाइफ जी रहे हैं, है ना। तो अब आपको एक काउंसलर और जो एक बंदा है जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड है, उस उन दोनों के बीच में डायलॉग लिखना है, ठीक है। तो ये था आपका, ये भी रिपीट हो सकता है, ये अच्छे से करके जाना। फिर आपको बायोग्राफिकल स्केच, कोई जो ग्रेट सोशल वर्कर रहा है जिसने आपको बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से या आपकी सोसाइटी को अच्छे तरीके से इम्पैक्ट किया, जैसे हो गए हमारे यहाँ पे मदर टेरेसा टेरेसा हो गई, या और भी बहुत सारे राम मोहन रॉय जैसे थे, बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं, तो उनके बारे में कोई जिससे आपको जो सोसाइटी को बहुत अच्छे तरीके से इम्पैक्ट किया, उनके बारे में आपको क्या कॉन्ट्रीब्यूशंस उन रहे हैं, उनके सोसाइटी को क्या दिया है उन्होंने, तो उसके बारे में आपको लिखना है यहाँ। उसके बाद आपको यहाँ पे एक write to your local leader suggesting ways in which this monument, तो यहाँ पे आपको कोई आपके हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट है आपके एरिया में जो धीरे धीरे टूट रही है, तो आपका जो लोकल लीडर है कोई एमएलए वगैरह, उसको आपको यहाँ पे लिखना है और लेटर वगैरह लिखनी है, और आपको उसको बताना है कि कैसे आप ये सब कर सकते हो ना, कि क्या ऐसे ऐसे प्रॉब्लम और इसको क्या क्या करके आप ठीक कर सकते हो, बचा सकते हो इस मॉन्यूमेंट को, या इसकी क्या इम्पोर्टेंस है। तो ये है आपका दो हज़ार बीस इक्कीस वाला, तो ये हाँ ये सेम ही थे ये दोनों, ठीक है। ये आपका इक्कीस बाईस वाला, ये आपने भी किया होगा, तो आप इसको देख लेना एक बार, इसको पढ़ लेना। उसके बाद यहाँ पे आपको ये जो यहाँ पे ना हैपेंड वाला, ये सारी इसको एक बार कर लेना। उसके बाद आपको करियर काउंसलर जो है उसको यहाँ पे कोई पोस्ट जो है आपके एक post program officer in company उसके लिए अप्लाई कर रहा है, तो you can indicate the problems of young aspirant at this critical juncture of his career. तो करियर काउंसलर और एक बंदा है, उनके बीच में उसके करियर के रिलेटेड आपको uh, क्या मतलब एक कोई पोस्ट है उसके लिए वो अप्लाई करना चाहता है, तो उसको कैसे करना चाहिए, वो उस काउंसलर से क्या क्या बातें करेगा, उसके बारे में आपको यहाँ पे है। उसके बाद आपको यहाँ पे है यहाँ पे आपको एक जो कोई भी पॉलिटिशियन, यंग पॉलिटिशियन जो आपको लगता है, उसके जो भी आपको कोई पसंद है, उसके बा, उसकी बायोग्राफी के ऊपर, उसके मतलब लाइफ के ऊपर आपको लिखना है और उसकी जो इम्पोर्टेंट जो अच्छी अच्छी चीज़ें उसने सोसाइटी के लिए की हैं उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है, लिखना है। उसके बाद आपको जो यहाँ पे है write a report for newspaper on the NEP and its implementation in our national education policy जो है उसके ऊपर जो है एक आपको न्यूज़ पेपर वालों को एक रिपोर्ट लिख के देनी है और उसको बताना है कि कैसे इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं जो इंस्टीट्यूशंस वगैरह हैं और इसमें लैंग्वेज जो पॉलिसी है उसकी क्या इंपॉर्टेंस वगैरह है वो सारा आपको बताना है इसमें थ्री हंड्रेड वर्ड्स में, ठीक है। ये आप करके जाओगे। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके दो क्वेश्चन पेपर्स, उनको आप अच्छे से करके जाओगे क्योंकि मेनली क्वेश्चंस वहीं से आएंगे और वैसे ही क्वेश्चंस होंगे, कुछ चेंज नहीं होगा, मतलब वैसा पैटर्न सेम वही रहेगा, क्वेश्चंस भी वही होंगे, सिर्फ आपको उनको प्रैक्टिस करनी है और आप अगर वो अच्छे से प्रैक्टिस करके जाओगे, देखो वहाँ पे कैसे होगा ना, जैसे अगर अगर पूछा कि कोई खाना खा रहा है तो सेम वैसे ही क्वेश्चन होगा, लेकिन उसको बोल देंगे कि कोई बाहर जा रहा है, इस तरीके से उसको करेंगे वो चेंज, बाकी वो सेम ही रहेगा, ठीक है। वो पैसिव वैसे ही आएगा, आपको पैसिव दिया गया, एक्टिव में दिया गया होगा, आपको पैसिव में चेंज करना है, आपको कुछ लिंकर्स दिए जाएंगे उनको आपको उनकी हेल्प से जोड़ना है सेंटेंसेस को। तो यही अगर आप वो अच्छे से सॉल्व कर पाओगे तो आप बाकी वो पेपर भी आराम से कर लोगे। I hope ये आपको हेल्प करेगा थोड़ी, तो आप देख लेना फिर अपने हिसाब से कि आप कितना ये कर पाते हो, ठीक है। अगर आपको कोई भी हेल्प चाहिए होगी तो feel free to ask me, तो मैं कोशिश करूँगी कि मैं आपकी हेल्प करूँ। और अगर आपको क्वेश्चन पेपर सीधे चाहिए, अपनी ये वीडियो देखना चाहते हो, देन मैं इंस्टाग्राम आप देख सकते हो मेरे बायो में, वहाँ पे मैंने अपना इंस्टाग्राम की जो आईडी है वो डाल दी है, आप वो देख सकते हो। मैं वहाँ पे भी कुछ टाइम के बाद वो अपलोड, ये जो पेपर है अपलोड कर दूँगी।